Hello friends, welcome to my channel. मैं mohini. आज हम बनाएँगे बिना लहसुन प्याज के पनीर की सब्ज़ी। बिना लहसुन प्याज के भी सब्जियाँ बहुत अच्छी बनती हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने चार टमाटर ले लिए हैं, जिन्हें मैं बीच में से थोड़ा थोड़ा कट कर लूँगी। हमें इन्हें बॉईल करना है, इसलिए मैं इसे बीच में से कट कर रही हूँ, जिससे कि इसका छिलका बहुत अच्छे तरीके से उतर जाए। टमाटर कट हो चुके हैं। यहाँ पानी भी अच्छे से बॉईल हो चुका है। अब मैं एक एक करके टमाटर इसमें डाल दूँगी। यहाँ मैंने देसी टमाटर का इस्तेमाल किया है, आप बॉम्बे टमाटर भी ले सकते हैं। अब हम मसाले में देख लेते हैं हमें मसाले में क्या चाहिए। यहाँ मैंने स्वाद अनुसार नमक ले लिया है। ये थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर है, ये थोड़ी हल्दी पाउडर है, थोड़ा गरम मसाला है। यहाँ थोड़ी मैंने कसूरी मेथी ले ली है, ये थोड़ा सा धनिया पाउडर है। यहाँ मैंने ढाई सौ ग्राम के करीब पनीर ले लिया है। ये थोड़े से खड़े मसाले हैं जिसमें मैंने तेज पत्ता, लौंग, इलायची, जीरा ये सब चीज़ें ले लिया है। टमाटर भी अच्छे से बॉईल हो गए हैं, हम इसे पाँच मिनट ठंडा होने रख देंगे। देखिए, अब हम इसका छिलका उतार के एक मिक्सी के जार में रख रख देंगे। टमाटर को मैंने कट कर लिया है। यह मैंने थोड़े से काजू भिगो लिए थे। अब मैं इन दोनों का अलग अलग एक पेस्ट बना लूँगी। टमाटर की प्योरी बन चुकी है, काजू का पेस्ट तैयार हो गया। मैं एक कढ़ाई ले लूँगी जिसके अंदर मैं थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल डालूँगी। मैं ये रेसिपी मस्टर्ड ऑयल में बनाऊँगी, आप कोई और ऑयल में भी बना सकते हैं। मस्टर्ड ऑयल में बनाने से स्वाद अच्छा आता है। मैंने इसके अंदर खड़े मसाले डाल दिए हैं। मैं खड़े मसाले को अच्छे से फ्राई कर लूँगी। देखिए, मसाले अच्छे से फ्राई हो गए हैं। मैं इसके अंदर थोड़ा सा अदरक का पेस्ट डाल दूँगी। इसको भी हम खड़े मसाले के साथ अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। देखिए, ये हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब मैं इसके अंदर टमाटर की प्योरी डाल दूँगी। टमाटर की प्योरी को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब मैं इसके अंदर ये सारे मसाले डाल दूँगी। इन सब चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। देखिए, ये बहुत अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। मैंने इसे थोड़ी देर ढक के पका लिया था। मसाला भी बहुत अच्छे से भुन चुका है, ऑयल भी अच्छे से ऊपर आ चुका है। देखिए, अब मैं इसके अंदर एक काजू का पेस्ट डाल दूँगी। ध्यान रखिए, आप ये काजू का पेस्ट डालते वक्त गैस की फ्लेम थोड़ी धीमी रखें। अब मैं इसे मिक्स कर लूँगी। बहुत अच्छे से मिक्स हो रहा है ये, देखिए। काजू से इसका टेस्ट बहुत दुगना हो जाता है। अब मैं इसे थोड़ी सी ढक के पका दूँगी, जिससे कि काजू भी अच्छे से मसाले के साथ फ्राई हो जाए। देखिए, ये बहुत, दोनों चीज़ बहुत अच्छे से पक चुकी है। अब मैं इसके अंदर ये पनीर के टुकड़े डाल दूँगी। मैंने पनीर के टुकड़े थोड़े बड़े-बड़े किए हैं, आप अपने अकॉर्डिंग टुकड़े कर सकते हैं। अब मैं मसाले और पनीर को अच्छे से मिक्स कर लूँगी, जिससे मसाला पनीर के अंदर बहुत अच्छे से चला जाए। आप ये प्रोसेस थोड़ा ध्यान से कीजिए, पनीर टूट सकते हैं। अब मैं इसे थोड़ी देर ढक के पका लूँगी। देखिए, मसाला अच्छे से पनीर के अंदर जा चुका है। अच्छे अच्छे से चला लूँगी। पनीर इस टाइम पे बहुत सॉफ्ट है। मैंने एक गिलास में गर्म पानी ले लिया है, मैंने वो उसमें डाल दिया है। आप अपने अकॉर्डिंग पानी डाल सकते हैं। देखिए, अब मैं इसे थोड़ी देर ढक के पका लूँगी। देखिए, बहुत अच्छे से पानी भी पक चुका है। अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा धनिया डाल दूँगी। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस ज़रूर कीजिए। बेल आइकन प्रेस करने से आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। देखिए, सब्जी बहुत अच्छे से बनके तैयार हो गई है। फ्रेंड्स, video acchi lage to प्लीज़ like कीजिए और comments करके ज़रूर बताइए।